जी नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि भाई sbi clerk दो हज़ार तेईस का notification आ चुका है और साल का आखिरी एग्जाम है, आखिरी एग्जाम और आखिरी अपॉर्चुनिटी भी कह सकते हैं हम साल की, और वो भी इतनी बड़ी कि हमने कल्पना भी नहीं की थी कि इस लेवल पे, चूंकि लास्ट देखें तो पाँच हज़ार चार सौ कुछ वैकेंसी थी, तो उससे भी थोड़ा ऊपर उठे तो हमने एक्सपेक्ट किया था छः हज़ार सात हज़ार के राउंड ऐसी वैकेंसीज हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन वैकेंसी आप देख सकते हैं आठ हज़ार सात सौ तिहत्तर, यानी पिछले पाँच वर्षों में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज। तो जाहिर सी बात है इसको हम गोल्डन अपॉर्चुनिटी ही कहेंगे उन सभी बच्चों के लिए जो इस दो हज़ार तेईस की परीक्षाओं में अब तक असफल रहे हैं। इसके साथ साथ एक बहुत बेहतर इन्होंने एक एक चीज इसमें ऐड की है कि आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ये ऐड कर रहे हैं, कंसीडर कर रहे हैं इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक। इसका सीधा मतलब है कि ऐसे वो सभी बच्चे जो कि दो हज़ार तेईस में ग्रेजुएट हुए हैं, है ना, जिनका अपना अप्रैल मई के दौरान एग्जाम हुआ उसके बाद अपना ग्रेजुएट हुए, तो उनके लिए इतनी जल्दी, क्योंकि यूजुअली होता है कि कॉलेज पास आउट होते हैं और फिर उस दौरान आपके notification आ चुके होते हैं, या फिर इस दो हज़ार तेईस में जो कैलेंडर में पास आउट हुए बच्चे उनके लिए इस साल होने वाले एग्जाम में मौका नहीं होता। और अक्सर आप देखते हैं notification के ये बाद ये सवाल बहुत बड़े मात्रा में आता है कि सर मैंने एग्जाम दे दिया है, क्या मैं भर सकता हूँ कि नहीं, है ना। तो ये आपके लिए बहुत बेहतरीन विकल्प है यार कि कॉलेज पास आउट होने के जस्ट बाद आपके पास और इतनी बेहतरीन नंबर ऑफ वैकेंसीज के साथ ये notification मिला है, तो जी जान लगाने की आवश्यकता है दोस्तों। और एक टीचर होने के नाते, एक मेंटर होने के नाते हम लोग भी अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ने वाले हैं। जितनी बेहतरीन आपके दिमाग में चल रही है रणनीति, वो सब कुछ हम लोग भी अपनी तरफ से <clears throat> है ना, अपनी तरफ से पूरी ताकत हम लोग भी लगाने की कोशिश कर रहे हैं। और किस तरीके से एक फ्रेशर को, मतलब फ्रेशर को किस तरीके से स्टार्ट करना चाहिए, एक बच्चे शुरुआत कर रहा है तो उसको किस तरीके से स्टार्ट करना चाहिए, वो सारी की सारी चीजें हम लोग शुरू करने वाले हैं, कल से ही शुरू करने वाले हैं। यानी कि कल से हम लोग की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और एक फ्रेशर किस तरीके से इस एग्जाम को क्रैक कर सकता है उसके पूरी की पूरी चर्चा हम लोग कल पहली क्लास में करेंगे। और पूरा जो एक रोड मैप है हमारा दो हज़ार मतलब इस sbi clerk दो हज़ार तेईस के लिए पूरा का पूरा रोड मैप वो कल पहली क्लास में डिस्कस होगा। और उसके बाद से आपकी जैसे क्वांट की बात करें तो कैलकुलेशन सबसे पहले स्टार्ट में हम लोग शुरू करते हैं, कैलकुलेशन की क्लासेस आपकी उसके बाद स्टार्ट हो जाएंगे। फिर कैलकुलेशन के बाद अपना स्पीड मैथ के जो पार्ट होते हैं, नंबर सीरीज, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जिनसे बीस नंबर पूरा आता है, इसकी पूरी की पूरी शुरुआत में ही हम लोग दस पंद्रह दिनों में इसको कवर करेंगे, ताकि आप इस पे अच्छे से घिस करके, है ना, कि एग्जाम तक आप अच्छी खासी स्पीड इसमें निकाल सकें। फिर आपकी अर्थमेटिक की शुरुआत होगी और फिर अपना डी आई। तो इसकी ये पूरी की पूरी जो जर्नी है इसकी शुरुआत साथियों कल यानी ट्वेंटी फोर्थ से हो रही है।
और मैथ की जो मेरी क्लास है, पहली क्लास आपकी मैथ्स की होगी और ट्वेल्व थर्टी पी एम यानी कल साढ़े बारह बजे मेरी पहली क्लास होने वाली है। एक ओरिएंटेशन, एक स्ट्रेटजी, एक आगे की रणनीति, इन सब पे हम लोग कल दोपहर साढ़े बारह बजे जुड़ने वाले हैं। बहुत अच्छी खासी संख्या में बच्चों ने इस क्लासेस के लिए इंटरेस्ट दिखाया है और अगर अभी तक आप वंचित हैं इस क्लास से, अभी तक आप इस बैच का हिस्सा नहीं है, तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करें और इस बैच का हिस्सा बने जिसकी शुरुआत कल साढ़े बारह से हो रही है। साढ़े बारह बजे से दो मैथ होगी, फिर दो बजे से साढ़े तीन तक इंग्लिश की क्लास चलेगी, साढ़े तीन से पाँच रीजनिंग की क्लास चलेगी, डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लासेस हैं और मिल करके फोड़ते हैं भाई। SBI clerk इतना बेहतरीन अपॉर्चुनिटी दिया है तो भाई कौन पीछे रहना चाहेगा, है ना। तो बिल्कुल <clears throat> धुआंधार तरीके से आगाज करते हैं, मिलते हैं कल साढ़े बारह बजे। Thank you.